हाँ जी दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ भाई सब बढ़िया होंगे। इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे साउथ अफ्रीका वुमेन्स और इंडिया वुमेन्स के बीच में जो वुमेन ट्राई सीरीज़ का फाइनल मैच खेला जाएगा, इसको अच्छे से कवर करने वाले दोस्तों वीडियो कंप्लीट देखना है। देखो जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें रहेंगी, जो भी इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे, कैप्टन किसको करेंगे, वाइस कैप्टन किसको करेंगे, सारा डिस्कशन करके आपको वीडियो में दूंगा। प्लेयर की रिसेंटली फॉर्म कैसी देखने को मिली भाई वो चीज़ भी देखेंगे, वेन्यू के स्टेट्स किस प्रकार के हैं। और आपको एक चीज़ बता दूँ, देखो कल का जो भैया इंडिया वर्सेज न्यूजीलैंड का जो तीसरा टी ट्वेंटी मैच यानी कि थर्ड टी ट्वेंटी मैच था, एक तरफ हमने विन करा था भाई। आप लोग जाके टेलीग्राम पे स्क्रीनशॉट भी देख सकते हो, मैंने सारे जो विनिंग स्क्रीनशॉट है वो आपके साथ में Telegram Channel पर भी शेयर कर रखे। तो वीडियो में आपको जो भी इन्फॉर्मेशन दी जाएगी दोस्तों बिल्कुल जेन्युइन इन्फॉर्मेशन दी जाएगी। कल का वीडियो अगर आपने मेरा कंप्लीट देखा होगा तो उसमें भी मैंने आपको एक चीज़ बोली थी कि भाई शुभमन गिल या फिर ईशान किशन दोनों में से कोई एक बल्लेबाज ऐसा ज़रूर रहेगा भाई जो बड़ी पारी ज़रूर खेल के जाएगा और आपके रिजल्ट सामने भाई देख सकते हो शुभमन गिल ने शतक लगाया था, ठीक है। राहुल त्रिपाठी के बारे में बोला था कि डिफरेंशियल में काम आ सकता है, इवन वीडियो के थंबनेल पे भी मैंने ये चीज़ लिखी थी। तो भाई आप लोग अगर वीडियोस कंप्लीट देखोगे, स्टैट्स बढ़िया तरीके से समझोगे तो डेफिनेटली आप लोग एक बढ़िया टीम कॉम्बिनेशन बनाओगे और इजीली एक तरफा विन कर पाओगे। इस मैच को भी डिटेल में कवर करूंगा, कौन कौन से प्लेयर इंपॉर्टेंट है सब कुछ आपको कवर करके दिया जाएगा। बस वीडियो कंप्लीट देखना, स्किप आपको नहीं करना है। चैनल पर नहीं हो तो दोस्तों सब्सक्राइब कर लेना, नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लेना, कोई भी वीडियो आगे अपलोड होगी सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा और कोई भी वीडियो आपसे मिस नहीं होगी। Telegram Channel से नहीं जुड़े भाई बहुत कुछ आप लोग मिस करोगे, क्योंकि कोई भी अपडेट होगी, फाइनल टीम में कोई चेंज होगा, आपको सिर्फ टॉस होने के बाद Telegram Channel पर ही अपडेट किया जाएगा। लिंक आपको नीचे इसी वीडियो के comment सेक्शन में मिलेगा Telegram Channel का, सबसे ऊपर एक पिन comment है, वहाँ से आप लोग टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन कर लेना। फिर से बता दूं, कोई भी अपडेट या फिर फाइनल टीम में चेंज होगा दोस्तों टेलीग्राम पे आपको टॉस के बाद की सारी अपडेट्स मिल जाएंगी, तो आप लोग ज्वाइन ज़रूर कर लेना। अब यहाँ पे देखो मैच की बात करें, मैच खेला जाएगा बफेलो पार्क ईस्ट लंदन के वेन्यू पे, जहाँ पे भैया अब तक वुमेन ट्राई सीरीज़ के जितने भी मैचेस खेले गए सारे के सारे इसी वेन्यू पे खेले गए, ठीक है। तीन टीम्स थी, India women, South Africa women और West Indies women. West Indies women already बाहर हो चुकी है और South Africa women India women के बीच में ये फाइनल मुकाबला खेला जाएगा। तो सबसे पहले बात करूँ, टोटल यहाँ पे सेवन ही मैचेस हुए अब तक। अगर मैं वुमेन्स के टी ट्वेंटी मैचेस की बात करूँगा, फर्स्ट बैटिंग ने तीन वोन करे, सेकंड बैटिंग ने तीन वोन करे, एक मुकाबला यहाँ पे टाई खेला गया। एवरेज जो स्कोर है 2023 के अंदर अगर बात कर ली जाए तो केवल 108 के आसपास का है। अब एक चीज़ आपको यहाँ पे और ध्यान में रखनी है दोस्तों, ये जो वुमेन्स का मैच रहेगा ना, और वुमेन के मैच में आप लोग कम स्कोर एक्सपेक्ट करके चलना, मेन्स वाला केस नहीं है कि भाई एक सौ साठ एक सौ सत्तर के जो है आप लोग एवरेज स्कोर मान के चलोगे। वुमेन का मैच है, अगर वेस्ट इंडीज़ वुमेन यहाँ पे खेल रही होती तो हम लोग और थोड़ा सा कम स्कोर मान के चलते, लेकिन साउथ अफ्रीका वुमेन और इंडिया वुमेन की टीम फिर भी थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग टीम है, तो यहाँ पे बड़ा स्कोर भी बन सकता है। बड़े स्कोर में कितना जाएगा भाई, 140 145 के आसपास के स्कोर की उम्मीद करना, ठीक है। इससे ज़्यादा मैं नहीं समझूंगा क्योंकि लगातार भाई इस विकेट पे जो है मैचेस खेले जा रहे हैं, तो हो सकता है बॉलर्स के लिए भी ज़्यादा हेल्प यहाँ पे देखने को मिल जाएगी, तो वो भी चीज़ आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है।
स्कोरिंग पैटर्न में भी देखोगे 150 से कम पाँच बार स्कोर बना। अब टोटल मैचेस कितने खेले गए भाई, केवल सात मैचेस यहाँ पे हुए जहाँ पे पचास एक सौ पचास से कम का स्कोर तो पाँच मैचेस में बना। तो इससे भी क्लियर है कि भाई कितना लो स्कोरिंग वेन्यू रहेगा और वुमेंस का मैच है तो वैसे भी कम स्कोर की एक्सपेक्टेशंस आपको रखनी है। और एक जो यहाँ पे मैच हुआ था जहाँ पे इंडिया की टीम ने लगभग एक सौ सड़सठ के आसपास स्कोर करे थे, वो भाई इसी वुमेन्स ट्राई सीरीज में खेला गया था, ठीक है, जहाँ पे इंडिया वुमेन की टीम ने ही वन सिक्सटी सेवन का स्कोर किया था और वो एकमात्र मैच था जहाँ पे 160 प्लस का स्कोर बना था, ठीक है। बाकी के मैचेस में कम ही स्कोर यहाँ पे देखने को मिला है। रिसेंट मैचेस में बात करें, लास्ट मुकाबला इस वेन्यू पे 30 जनवरी 2023 को हुआ। वेस्ट इंडीज़ वुमेन्स ने भाई चौरानवे करे छः विकेट पे, इंडिया वुमेन ने पचानवे बनाए दो विकेट पे और इजीली चेज कर दिया। वेस्ट इंडीज़ वुमेन्स वैसे भी इतना बढ़िया नहीं खेली और यही रीज़न है कि यहाँ पे जो एवरेज स्कोर है जो आपको 108 के आसपास देखने को मिल पा रहा है ना, वो वेस्ट इंडीज़ वुमेन्स ने जितना खराब यहाँ पे क्रिकेट खेला उसकी वजह से इतना कम यहाँ पे एवरेज स्कोर देखने को मिल पा रहा है, ठीक है। सेकंड मैच की बात करेंगे, 25 जनवरी को हुआ था, वेस्ट इंडीज़ वुमेन्स अगेन यहाँ पे 97 कर पाई और साउथ अफ्रीका वुमेन ने बिना किसी विकेट पे 98 बना के बढ़िया चेज कर दिया। 23 जनवरी इंडिया वुमेन 167 एकमात्र मैच जहाँ 160 प्लस का स्कोर देखने को मिला। वेस्ट इंडीज़ वुमेन अगेन उतना बढ़िया नहीं खेली, केवल 111 कर पाई थी और इंडिया की टीम ने काफ़ी मार्जिन यानी कि 56 रन से इस मैच को विन करा था। मैच नंबर चार 21 जनवरी 2023 साउथ अफ्रीका वुमेन 141, West Indies women again यहाँ पे बहुत ख़राब क्रिकेट खेल के गई, 97 करे आठ विकेट पे और वेस्ट इंडीज़ वुमेन ने जितने भी मैचेस खेले ना किसी भी मैच में उतना बढ़िया परफॉर्म उन्होंने नहीं करा था, ठीक है। India women South Africa women के बीच मैच था 19 जनवरी को, इंडिया वुमेन ने एक लगाए थे छः विकेट पे, जबकि साउथ अफ्रीका केवल 120 कर पाई थी नौ विकेट पे और ये फर्स्ट मैच था, ठीक है, इसी वुमेन्स ट्राई सीरीज़ का अगर आपको ध्यान में होगा। और यहाँ पे सत्ताईस रन से मैच को विन करा था। बट एक चीज़ अगर आप लोग नोटिस करोगे तो भाई जो भी टीम फर्स्ट बैटिंग करना है ना उसने तो फिर भी ठीक ठाक स्कोर करा। अगर मैं सिर्फ एक टीम यानी कि वेस्ट इंडीज़ वुमेंस की टीम को छोड़ दूं, उसके अलावा चाहे इंडिया वुमेंस ने पहले बैटिंग करी हो या भाई फिर साउथ अफ्रीका वुमेंस ने पहले बैटिंग करी हो, मतलब कोई भी टीम ने पहले बैटिंग करी बढ़िया स्कोर करा, लेकिन चेज करते टाइम थोड़ा सा यहाँ पे डिफिकल्ट ज़रूर पड़ा है। नीचे चलेंगे दोस्तों, अगर मैं हेड टू हेड मैचेस की बात करूं पिछले पाँच साल में तो दोनों टीम्स के बीच में बारह मैचेस हुए हैं जहां पे इंडिया वुमेंस ने सात मैच जीते तो भाई साउथ अफ्रीका वुमेंस ने भी पाँच मैच विन कर रखे हैं। दो मैच ऐसे रहे जिनका भाई रिजल्ट नहीं निकला, तो यहाँ पे साउथ अफ्रीका वुमेन को हल्के में मत लेना, ज़रूर यहाँ पे इंडियन टीम को टक्कर दे सकते, बट ज़रूर चाहेंगे हम लोग ये भी कि भाई इंडिया वुमेन इस मैच को ज़रूर से विन करके जाए, लेकिन उसका केस में ये मत करना कि भाई साउथ अफ्रीका को बिल्कुल आप लोग हल्के में लेके चलोगे। South Africa women India women दोनों की प्लेइंग इलेवन देखेंगे। सबसे पहले इंडिया वुमेन्स की बात करते हैं और यहाँ पे एक चीज़ आपको और ध्यान में रखनी है भाई, देखो मैं आपको सिर्फ 11 प्लेयर के स्टैट्स नहीं बताऊंगा भाई, जितने भी प्लेयर लगभग खेले 13 से 14 प्लेयर सभी के आपको स्टैट्स बताऊंगा, ठीक है। तो किसी भी प्लेयर के बारे में आपको कोई भी कंफ्यूजन यहाँ पे नहीं बचेगा। इंडिया वुमेन की बात करेंगे, मंदाना ने चार पारियों में छियासी रन करे है, तैंतालीस का एवरेज है, बहुत ही बढ़िया फॉर्म में। एक मैच में तो काफ़ी बढ़िया पारी भी थी भाई अगेंस्ट वेस्ट इंडीज़, अगर आपने देखा भी होगा।
रोग्रिक्स रहेंगी तीन में छियालीस है, छियालीस का एवरेज है। हरलीन देओल उतना बढ़िया परफॉर्म नहीं कर पाई, तीन इनिंग में केवल तैंतीस रन है और ग्यारह का एवरेज है। हरमनप्रीत और जो रहेगी दो पारियों में एट्टी एट रन और दोनों बार ही नोट आउट गई है, ठीक है। ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। और लास्ट मैच जो हुआ था भाई India women West Indies women's, अगर आपने देखा होगा भाई एक तरफा हमने विन करा था। जो स्ट्रेटेजी मैंने आपको वीडियो में बताई थी वही मैंने टीम कॉम्बिनेशन में अप्लाई करी थी और हमने एक तरफा सारे कॉन्टेस्ट विन करे थे। यशिका भाटिया रहेंगी दो में तिरपन है, साढ़े छब्बीस का एवरेज है, काफ़ी बढ़िया प्लेयर है। ऊपर भी बैटिंग इन्होंने मंदाना के साथ में इवन इस वुमेन ट्राई सीरीज में ओपनिंग भी करी थी, अगर आपको ध्यान में होगा। उसके बाद डी वैद रहेगी एक पारी में नौ रन से, बट तीन पारियों में दो विकेट भी। अब यहाँ पे कंफ्यूज मत होना आप लोग। अब देखो इधर तो आपको मिलेंगे भाई जो है डी वैद के बैटिंग के स्टैट्स है और बाकी इधर आपको देखने को मिलेंगे डी वैद के बॉलिंग के स्टैट्स, यानी कि एक पारी में इनकी बैटिंग है जिसमें इन्होंने नौ रन करे और भाई तीन पारियों में गेंदबाजी करवाई और दो विकेट निकाले, ठीक है। तो इसमें आप लोग कंफ्यूज मत होना कि भाई एक साइड एक इनिंग और एक साइड तीन इनिंग, एक साइड बैटिंग की है भैया, एक साइड बॉलिंग की है, ठीक है। दीप्ति शर्मा की बात करूंगा, एक पारी में तैंतीस रन करे, एक ही पारी में बैटिंग आई थी, बट तीन पारियों में आठ विकेट ऑलरेडी निकाल चुके और लास्ट मैच इन्होंने तीन से चार विकेट लिए थे, जहाँ पे अपनी टीम में यह कैप्टन भी थी। पूजा वस्त्राकर एक पारी दो विकेट, लास्ट मैच में ही दो विकेट उन्होंने लिए थे और अपनी टीम में हमने इनको पिक भी कर रखा था। शिखा पांडे दो पारियों में अब तक कोई भी विकेट नहीं निकाल पाई है और यहाँ पे हो सकता है कि शिखा पांडे शायद इस मैच में आपको खेलते हुए भी ना दिखे, क्योंकि दो पारी बिल्कुल फ्लॉप है, अदर किसी बल्लेबाज या सॉरी गेंदबाज को यहाँ पे मौका मिल सकता है। उसके बाद गायकवाड़ रहेंगी तीन पारियों में तीन विकेट, रेणुका ठाकुर एक ही मैच खेली लास्ट वाला, उसमें इनको विकेट नहीं मिला। राधा यादव ने दो पारियों में दो विकेट और सनी राणा ने एक पारी में एक विकेट। अब देखो सभी प्लेयर के स्टैट्स हैं, इनमें से कंफर्म आपको कोई ना कोई ग्यारह खेलते हुए जरूर दिखेंगे। जहाँ पे चेंजेस होंगे वहाँ पर हो सकता है भाई, हो सकता है शिखा पांडे की जगह पे डायरेक्ट यहाँ पे आपको स्नेह राणा या फिर याद, राधा यादव जो रहेंगी वो टीम में वापसी करते हुए दिख सकती है। मैक्सिमम चांसेस रहेंगे शिखा की जगह पे, हो सकता है राधा यादव आपको खेलते हुए जरूर दिखे। दूसरी साइड चलते दोस्तों साउथ अफ्रीका वुमेन की बात करें, एल वोल्वाडोट रहेंगी तीन पारी तिहत्तर रन से साढ़े छत्तीस का एवरेज है और काफ़ी बढ़िया प्लेयर है साउथ अफ्रीका वुमेन्स की साइड से। मेरे हिसाब से थोड़ा खुद को टाइम देंगी, टिक्के बैटिंग करेंगी, श्योरली यहाँ पे अच्छे रन कर सकती हैं। टी ब्रिट्स एक ही पारी में बैटिंग आई थी और उसी में पचास रन लगा दिए थे अगेंस्ट वेस्ट इंडीज़ वो मैच था। एम कैप सबसे पहले आपको बता दूं थोड़े से चांसेस इनके भाई हो सकता है आपको कम देखने को मिले इस मैच में खेलने के, बाकी बिल्कुल कंफर्म अपडेट आएगी Telegram Channel पर आपको ज़रूर मैं अपडेट करूंगा। comment सेक्शन में लिंक है दोस्तों, ज़रूर आप लोग ज्वाइन कर लेना। शूलूस टीम के कैप्टन दो पारी फिफ्टी नाइन, साढ़े उनतीस का एवरेज है, एक पारी में गेंदबाजी भी डाली थी बट विकेट इनको नहीं मिला था। उसके बाद कोलिन ट्राइन रहेंगी दो पारी उनतीस, साढ़े चौदह का एवरेज, एक विकेट इनके नाम है। ड्रैक्सन ने एक पारी में कोई विकेट नहीं लिया। एंडी क्लेयर के दो पारी तेईस रन बट विकेट अब तक इनको नहीं मिला तीन पारियों में। एस जाफ्ता एक पारी ग्यारह रन और एक ही पारी भी इनकी बैटिंग आई थी। टी सुगोने रहेंगी एक पारी दो विकेट, इसमें एक पारी कोई विकेट नहीं। मलाबा चार पारियों में चार विकेट तगड़ी फॉर्म में है। एम क्लास तीन पारी पाँच विकेट, ये भी खतरनाक फॉर्म में भाई। एक खाका दो पारियों में दो विकेट। इनकी मेन गेंदबाज रहेंगी यहाँ पे इस्माइल, मलाबा, क्लास और खाका, ठीक है, ये चार मेन गेंदबाज। अब देखो ये पांचों तो भाई नहीं खेलने वाली, कोई ना कोई इनमें से मिस ज़रूर होगा क्योंकि भाई इनके पास में एंडी क्लर्क की ऑप्शन ऑप्शन रहेगी, ट्राइन के ऑप्शन है, शून लूज के ऑप्शन है। कैप खेलती है तो वो भी गेंदबाजी डाल सकती है, बट कैप के थोड़े से चांसेस मुझे कम दिख रहे हैं, ठीक है। बाकी दोनों टीम्स के प्लेयर्स के पूरे स्टैट्स हैं और सिर्फ ग्यारह नहीं भाई, मैंने आपको एक्स्ट्रा प्लेयर्स के भी स्टैट्स बता दिए, इनमें से कंफर्म आपको कोई ना कोई ग्यारह प्लेयर खेलते हुए ज़रूर दिखेंगे। दोनों टीम्स के प्लेयर्स के आंकड़े आपके सामने, वेन्यू के स्टैट्स आपके सामने, आप लोग खुद से भी अपना टीम यहाँ पे सेट कर पाओगे। एक डेमो टीम आपको यहाँ पे ज़रूर दिखाऊंगा। तो सबसे पहले डेमो टीम पे चले, उससे पहले बता दूँ, अगर आपने यार टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया ना तो सबसे पहले तो टेलीग्राम को ही ज्वाइन आप लोग ज़रूर कर लेना। तो उसके बाद की अपडेट्स फाइनल टीम में कोई भी चेंज होगा टेलीग्राम पे आपको श्योरली अपडेट मिलेगी, तो ज्वाइन दोस्तों ज़रूर से कर लेना। अब यहाँ पे देखोगे दोस्तों ग्यारह प्लेयर का टीम कॉम्बिनेशन आपके सामने, लेकिन फिर से एक ही चीज़ रिपीट करूँगा भाई, एम कैप के खेलने के चांसेस थोड़े से कम रहेंगे। और अगर एम कैप नहीं खेलेगी ना तो फिर मैं आपको बता दूं डायरेक्ट मेरी टीम में शायद आपको एक इंडियन जो प्लेयर रहेगा ना वो ज़्यादा देखने को मिल सकता है। अब टॉस के ऊपर भी बहुत सारी चीज़ें डिपेंड करेगी, कौन सी टीम पहले बैटिंग करने आ रही है, कौन सी सेकंड बैटिंग करेगी भाई, उस केस में भी टीम में जो है चेंजेस करने पड़ेंगे, ये भी आपको मैं बता दूँ। अभी के लिए कैप्टन और वाइस कैप्टन की अगर बात करें, कॉमन पिक्स में देखोगे दीप्ति शर्मा रहेंगी, एम कैप रहेंगी, स्मृति मंधाना रहेंगी। और भाई दो पारियों में जिस प्रकार बैटिंग हरमनप्रीत कौर ने करके दिखाई और नोट आउट गई है दोनों पारियों में, ठीक है। तो आप लोग इनको भी अपनी टीम में as a captain vice captain try कर सकते हो, बहुत अच्छे आपके लिए पिक हो सकते हैं। लेकिन जितना उसके वुमेंस के मैच में फोकस करो यार आप लोग ऐसे प्लेयर पे जो कि आपको बैटिंग के साथ में गेंदबाजी भी डाल के दें, यानी कि सबसे पहले ऑलराउंडर सेक्शन पे फोकस करो और उसके बाद में फोकस करो आप लोग भाई बॉलिंग सेक्शन पे, क्योंकि बैट्समैन का वुमेंस में कुछ भी भरोसा नहीं कर सकते भाई, कितने रन्स कर दे या फिर ना भी करे, कुछ नहीं कह सकते। तो सबसे बेस्ट आप लोग ऑलराउंडर सेक्शन से पिक करो या फिर बॉलिंग सेक्शन में जाओ। बॉलर्स का भी देखो, अब जैसे कि साउथ अफ्रीका की टीम में भी अगर आप लोग देखोगे सात से आठ आपको बॉलिंग ऑप्शंस मिल जाएंगी। इंडियन टीम में भी कम से कम आपको छः से सात बॉलिंग ऑप्शंस मिलेगी। तो भाई ओवर भी किसी ना किसी के कट ज़रूर हो सकते हैं, बट मेन बॉलर्स पर आप लोग ट्राई करने की कोशिश करो जिसके चार ओवर कंप्लीट करने के पूरे पूरे चांसेस बने। जैसा कि इधर से बात करूँगा दीप्ति शर्मा रहेंगी, कन्फर्म है भाई चार ओवर अपने कंप्लीट करेगी। उधर से भाई अगर बात करूँ राधा यादव हो सकती है या फिर गायकवाड़ जो भी खेलेंगी वो चार कंप्लीट कर सकती है। अब पूजा वस्त्राकर चार कब कंप्लीट करेगी, जब इनके शुरुआती एक दो ओवर बढ़िया जाएंगे और विकेट मिलेंगे, वहाँ पे विकेट नहीं मिलेंगे, हो सकता है वस्त्राकर जैसे गेंदबाज भाई फिर कंप्लीट ओवर भी अपने ना डाले, तो वो चीज़ भी थोड़ा सा सस्पेंस क्रिएट करती है। बाकी ट्राइन मैंने पिक करा जो कि बैटिंग के साथ में गेंदबाजी भी डाल के दे सकती है, कैप नहीं खेलेगी, ध्यान रखना। ट्रायन और स्यून लूस दो सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट पिक इस टीम की बन के निकल सकती हैं। बाकी और कोई अपडेट होगी, कोई चेंजेस होंगे दोस्तों टेलीग्राम पे आपको श्योरली अपडेट मिलेगा, तो उसके बाद में तो ज्वाइन ज़रूर करके रखना। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपने कंप्लीट वॉच किया होगा भाई, पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल सब्सक्राइब कर लेना, नोटिफिकेशन बेल भी ऑन कर लेना भाई, कोई भी वीडियो आगे अपलोड होगी आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल जाएगा। मिलते हैं दोस्तों फिर अगले मैच की वीडियो में। उम्मीद करता हूँ आप लोग इस मैच में एक बढ़िया टीम कॉम्बिनेशन बनाओगे और आपकी टीम अच्छा परफॉर्म ज़रूर करेगी।